दोस्तों, ये है बाजरा, जिसे पर्ल millet भी कहते हैं। ये छोटा सा अनाज आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें प्रोटीन और फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। एक कप पके हुए बाजरे में आठ ग्राम प्रोटीन होता है। इसके अलावा इसमें मैग्नीशियम, पोटेशियम, जिंक, आयरन और बी विटामिन्स भी भरपूर मात्रा में होता है। बाजरा न केवल आपको शक्ति देता है, बल्कि आपके पूरे शरीर को पोषण भी देता है। आइए अब जान लेते हैं कि इसको लेने से आपको और क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। बाजरा आपके डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, कब्ज या डाइजेशन की समस्या आजकल बहुत ही आम हो गई है, ख़ास तौर से हमारे मॉडर्न लाइफस्टाइल में। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बाजरे में हाई फाइबर होता है, जो कब्ज की समस्या से आपको हमेशा के लिए छुटकारा दिला सकता है। एक रिसर्च के अनुसार फाइबर युक्त भोजन कब्ज को कम करता है और रेगुलर बाउल मूवमेंट में मदद करता है। बाजरा इसके लिए एक बेस्ट ऑप्शन है। इसका नियमित सेवन करने से पाचन बेहतर होता है और कब्ज दूर होता है। अगर आपको गैस और एसिडिटी की समस्या रहती है तो आपको अपने डाइट में बाजरे को ज़रूर शामिल करना चाहिए। दोस्तों, बाजरे का दूसरा बड़ा फ़ायदा आपको मिलता है डायबिटीज़ के लिए। बाजरे में लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, जो ब्लड शुगर लेवल को धीरे-धीरे बढ़ाते हैं, एकदम से नहीं बढ़ाते हैं, जो डायबिटीज़ मैनेजमेंट के लिए ज़रूरी है। एक रिसर्च के अनुसार बाजरे के नियमित सेवन से ब्लड शुगर लेवल को बेटर तरीके से मैनेज किया जा सकता है। दोस्तों, बाजरा आपके दिल की सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है। इसमें मैग्नीशियम होता है, जो कि हार्ट हेल्थ के लिए ज़रूरी होता है। ये हमारे दिल की मसल्स को रिलैक्स करता है और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है। इसमें पोटेशियम होता है, यह भी हमारे हार्ट के लिए और ब्लड प्रेशर के लिए इसको रेगुलेट करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। बाजरा ट्राइग्लिसराइड, कोलेस्ट्रॉल और ब्लड शुगर को भी कंट्रोल में रखता है, जिससे आपकी हार्ट हेल्थ बेहतर होने लगती है। दोस्तों, बाजरा वजन कम करने में भी मदद करता है। बाजरा में फाइबर बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से पेट जल्दी भर जाता है और बहुत देर तक भूख नहीं लगती है, जिसकी वजह से ओवर ईटिंग कम होती है और आपका वजन कम होना शुरू हो जाता है। दोस्तों, बाजरा आपकी स्किन के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें पाए जाने वाले पोषक तत्व स्किन की झुर्रियों को कम करते हैं और चेहरे पर चमक लाने का काम करते हैं। यह आपकी स्किन में कसावट पैदा करते हैं। इसके नियमित सेवन से एजिंग साइन से भी बचा जा सकता है। दोस्तों, आयुर्वेद में बाजरे को लघु यानी लाइट और रुक्ष यानी ड्राई गुणों से युक्त माना गया है। ये वात दोष और पित्त दोष को संतुलित करता है और कफ दोष को कम करने का काम करता है। इसका मतलब है कि अगर आपको गैस या एसिडिटी की समस्या है तो बाजरा आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद चीज़ है।
आयुर्वेद के अनुसार बाजरा आपके शरीर को ताकत देता है, स्टेमिना को बढ़ाता है और शारीरिक कमजोरी को दूर करता है। इसमें जो गुण हैं वो शरीर को अंदर से पोषण देते हैं और स्वास्थ्य सुधारने में मदद करते हैं। बाजरे की तासीर गर्म होती है, इसीलिए अक्सर इसे लोग सर्दियों के मौसम में खाते हैं। बाजरे की बहुत सारी डिशेस बनाई जा सकती हैं, लेकिन आमतौर पर बाजरे की रोटियां बनाकर ही खाई जाती हैं। अगर आप शुरुआत कर रहे हैं तो आप रोटियों से शुरुआत कर सकते हैं। अगर आप बाजरे की रोटी खाना शुरू कर दें तो आपको किसी तरह का वायरल संक्रमण नहीं होगा। सर्दी के मौसम में बाजरे की रोटी आपके शरीर को गर्म रखती है। इससे आपको सर्दी जुकाम जैसी एलर्जी नहीं होती है। तो दोस्तों, बाजरे को अपनी डाइट में शामिल कीजिए और इन सभी समस्याओं से छुटकारा पाइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। धन्यवाद।